नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। छत्तीसगढ़ lok sewa aayog में एक सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाएगा। तो इस वीडियो हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो विज्ञापन जारी किया गया छत्तीसगढ़ lok sewa aayog raipur के द्वारा, जिसके अंतर्गत एक सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है एक दिसंबर 2021 12 बजे से लेके 30 दिसंबर 2021 रात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा 13 फरवरी 2022 10 बजे से लेके 12 बजे तक और 3 बजे से लेके 5 बजे तक। मुख्य परीक्षा का आयोजन किया जाएगा 26, 27, 28 और 29 मई 2022 को। और दोस्तों, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो पद तथा विभाग का नाम दिया गया है। राज्य प्रशासनिक सेवा उप जिला अध्यक्ष के लिए 15 पदों पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन दिया जाएगा छप्पन हजार एक सौ रुपये। वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या आप लोग यहाँ देख सकते हो। उप पुलिस अधीक्षक के टोटल 30 पदों पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन सेम है, आप लोग यहाँ देख सकते हो। छत्तीसगढ़ राज्य वित्त सेवा अधिकारी के 10 पद पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन दिया जाएगा छप्पन हजार एक सौ रुपये। मैट्रिक्स लेवल 12। जिला आबकारी अधिकारी के 3 पद पर भर्ती किया जाएगा। श्रम पदाधिकारी श्रम विभाग में एक पद पर भर्ती किया जाएगा। रोजगार अधिकारी के लिए टोटल 2 पदों पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन दिया जाएगा छप्पन हजार एक सौ रुपये। सहायक संचालक जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी के टोटल 3 पदों पर भर्ती किया जाएगा। जिला सेनानी नगर सेना के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। सहायक संचालक के लिए टोटल पदों की संख्या 3 है। मासिक वेतन दिया जाएगा छप्पन हजार एक सौ रुपये। सहायक संचालक के टोटल 11 पदों पर भर्ती किया जाएगा। वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अधीक्षक जिला जेल के लिए एक पद पर भर्ती किया जाएगा। मुख्य कार्यपालन अधिकारी के टोटल एक पदों पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन दिया जाएगा तिरालीस हजार दो सौ रुपये। मैट्रिक्स लेवल 10। बाल विकास परियोजना अधिकारी के 8 पद पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन दिया जाएगा अड़तीस हजार एक सौ रुपये। छत्तीसगढ़ अधीनस्थ लेखा सेवा के टोटल 12 पदों पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन सेम है, आप लोग यहाँ देख सकते हो। सहायक अधीक्षक भू अभिलेख के टोटल 10 पदों पर भर्ती किया जाएगा। नायब तहसीलदार के टोटल 30 पदों पर भर्ती किया जाएगा। मासिक वेतन दिया जाएगा पैंतीस हजार चार सौ रुपये। वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या आप लोग यहाँ पर देख सकते हो।
आबकारी उप निरीक्षक के पाँच पद पर भर्ती किया जाएगा, मासिक वेतन दिया जाएगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये। उप पंजीयक के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। सहकारी निरीक्षक के टोटल छः पदों पर भर्ती किया जाएगा, मासिक वेतन दिया जाएगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये। और सहायक जेल अधीक्षक के टोटल सत्रह पदों पर भर्ती किया जाना है, मासिक वेतन दिया जाएगा पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये। वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या आप लोग यहाँ देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितना पदों पर भर्ती किया जाएगा और टोटल पदों की संख्या एक सौ इकहत्तर है। न्यूनतम आयु 21 वर्ष होना चाहिए और अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग आयु मांगा गया है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो पूरा डिटेल दिया गया है सभी पदों के लिए। और इन पदों पर आवेदन करने के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातक ग्रेजुएट पास होना चाहिए। और दोस्तों, अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाकर डाउनलोड करके देख सकते हो। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।